Hello everyone, welcome to my channel law of attraction. आज मैं एक वीडियो लाई हूं बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे कि सोते सोते पैसा कैसे कमाएं। अब पहले तो ये समझते हैं कि पैसा कमाना क्यों है, पैसा कमाने की जरूरत क्यों है। मेरे आ, कुछ सब्सक्राइबर्स ने भी मुझे पूछा कि आप ये बताएं कि पैसे से खुशी नहीं मिलती, खुशी पीस होनी चाहिए, शांति होनी चाहिए मन में। ये बिल्कुल सही बात है, आपको पैसे से खुशी नहीं मिलती। पैसा आपके बैंक में जितना मर्जी पड़ा हो आपको कभी वो खुशी नहीं देगा, लेकिन खुशी मिलती है आपको आपकी अच्छी हेल्थ से, आपके अच्छे रिलेशन से, आपके पास टाइम हो वो चीजें करने के लिए जो आपका दिल चाहता है, जो आप कर सकते हैं, या आप लोगों की मदद करना चाहते हैं, उस चीज के लिए भी आपको समय चाहिए। तो पैसे से खुशी मिलती है ये बिल्कुल गलत बात है, पैसे से खुशी नहीं मिलती, लेकिन पैसा हमें वो चीजें लेने के लिए हेल्प करता है जिससे हमें खुशी मिलती है। यानी कि अगर आपके पास पैसा है तो आपको टेंशन नहीं है कि आपके बिजली का बिल कैसे पे होगा, आपका घर का खर्च कैसे चलेगा, घर में खाना कैसे पकेगा, आपको उन चीजों की टेंशन नहीं है। तो आप क्या कर सकते हैं उस समय में, आप ये कोशिश कर सकते हैं कि आप लोगों की कैसे मदद करें, आप अपनी हेल्थ कैसी अच्छी रखें। अगर आप ट्रैवल करना चाहते हैं तो आप कहां कहां ट्रैवल करें, क्योंकि पैसा तो हर चीज में चाहिए। सो पैसे से खुशी नहीं आती, लेकिन खुशी के लिए आपको वो चीजें करनी पड़ेंगी, अपनी हेल्थ अच्छी करनी पड़ेगी, अपने रिलेशनशिप्स अच्छे करने पड़ेंगे। लेकिन रिलेशनशिप्स, अपने रिलेशंस, अपनी फैमिली, अपने बच्चों के साथ भी समय बिताने के लिए आपको समय चाहिए, और वो समय तब मिलेगा जब आपको ये टेंशन नहीं है कि आपके बिल्स कैसे पे होंगे। तो हैप्पीनेस पैसे से आती है, ये बिल्कुल गलत बात है। पैसा आपके पास जितना मर्जी हो उससे कभी आपको खुशी नहीं आएगी। खुशी मिलेगी जब आपके पास पैसा हो, आपको पीस ऑफ माइंड तब होगा जब आपको टेंशन नहीं है कि आपके पेमेंट्स, बिल्स कैसे पे होने हैं। सो इनकम हमारे लिए, पैसा हमारे लिए बहुत जरूरी है। अगर हमारी जरूरतें इतनी नहीं है, लेकिन अगर आपके पास एक्स्ट्रा पैसा है तो लोगों की हेल्प करें, दू, दूसरों को अपनी हेल्प दें, चाहे वो पैसे से करें, चाहे अपनी नॉलेज से करें, चाहे अपनी <clears throat> skill से हेल्प करें, आप किसी भी चीज से लोगों को हेल्प करें। तो ये तो भाई बात बिल्कुल क्लियर हो गई है कि पैसा हम सबको चाहिए। अब बात आती है कि हमें सोते सोते पैसा कैसे कमाएं। ये बहुत सारे लोगों लोगों का क्वेश्चन है कि हम कैसे कमा सकते हैं पैसा। देखिए, दो चीजें आप कर सकते हैं, या आप जॉब कर सकते हैं या आप बिजनेस कर सकते हैं। सो, एक होती है एक्टिव इनकम, एक होती है passive income. एक्टिव इनकम का मतलब है जब आप अपना टाइम ट्रेड कर रहे हैं, चाहे जॉब के लिए चाहे बिजनेस में भी अपना काम करके। लेकिन passive income होती है कि आपने एक बार पैसे इन्वेस्ट कर दिए या अपना टाइम लगा दिया या एफर्ट लगा दी, कुछ भी, जरूरी नहीं है कि आपको पैसे ही इन्वेस्ट करने हैं, लेकिन उसके बाद जब आप सो भी रहे हैं आपको पैसा आ रहा है। तो बहुत सारे तरीके हैं जैसे आप passive income अर्न कर सकते हैं। तो अगर आपको अमीर होना है, अगर आपको पैसे कमाने हैं, तो आपको passive income पे कंसंट्रेट करना पड़ेगा। और आपने आज तक बहुत कम लोग देखे होंगे जो जॉब करते हुए मिलियनेयर या बिलियनेयर बने हैं। मैक्सिमम लोग वो मिलियनेयर या बिलियनेयर बनते हैं जो बिजनेस करते हैं या जिनकी passive income है। और passive income के बहुत सारे सोर्स हैं। वॉरेन बफेट, अगर आप देखिए उनकी सैलरी इतनी नहीं है लेकिन passive income है। बिल गेट्स, उनकी सैलरी इतनी नहीं है लेकिन उनकी passive income है। तो जो भी बड़ा इंसान, अमीर इंसान बना है वो passive income से बना है। अब passive income के बहुत सारे सोर्स हैं। आप प्रॉपर्टी अपनी रेंट कर सकते हैं, आप कोई भी ऐसी चीज, passive income का मतलब है कि आपने एक बार वो क्रिएट कर दी चीज, उसके बाद आपको हर महीने, हर हफ्ते, हर दिन उसकी कोई ना कोई इनकम आ रही है। आपने कोई बिजनेस बना दिया, आपने कोई ऐप बना दी, आप एफिलिएट मार्केटिंग कर लेंगे, आप आ, कोई ऐसा बिजनेस शुरू करेंगे जिससे आपको डेली अपना टाइम स्पेंड नहीं करना पड़ेगा। और इसमें यह बहुत जरूरी है कि जब आप passive income का स्ट्रक्चर बनाते हैं तो उसको ऐसे बनाएं कि आप कल को आप दूसरा बिजनेस शुरू करें और आपका जो पहला बिजनेस है वो कोई आपके एम्प्लॉयज संभाल रहे हैं, तो ताकि आप उसको हैंड ओवर कर सके। तो उसका स्ट्रक्चर ऐसा होना चाहिए ताकि आप उसको स्केल कर सके, ताकि आप उसको बड़ा बना सकें। क्योंकि अगर आप ही उस काम में काम कर रहे हैं तो आप उसको कभी भी बड़ा नहीं बना पाएंगे। कोई भी ऐसा काम ले लें जिसको ऐसा काम करें, ऐसा बिजनेस करें और ऐसा सिस्टम स्ट्रक्चर खड़ा करें ताकि आप शुरू में उसमें मेहनत करें, दो महीने, तीन महीने, एक साल, दो साल, लेकिन उसके बाद वो काम आपके बिना चले, आपका उसमें डेली की इन्वॉल्वमेंट ना हो। ये होता है पर्पस passive income का कि आप उसको कैसे कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप यूट्यूब वीडियोस बना रहे हैं, उसमें एफिलिएट मार्केटिंग के लिंक्स डाल रहे हैं, आपने एक बार वीडियो बना दी, उसके बाद आपको लोग बार बार वो वीडियो देखेंगे, वो आपकी एफिलिएट मार्केटिंग के लिंक से चीजें बाय करेंगे। अगर आपने प्रॉपर्टी बाय कर ली तो आपने एक बार बाय कर ली, उसको रेंट पे दे दिया, आपको हर मंथ उसका रेंट आ रहा है। अगर आपने शेयर्स एंड स्टॉक्स ले लिए तो आपको उसका डिविडेंड आ रहा है। बहुत सारे ऐसे सोर्स हैं जिससे आप passive income कमा सकते हैं। आपने कोई बिजनेस बना दिया लेकिन वो बिजनेस अब आपका ऑनलाइन अपने आप चल रहा है। आपने कोई ऐप डेवलप कर ली तो वो ऐप आपने एक बार बना दी, लेकिन जितनी बार भी वो लोग उसको यूज कर रहे हैं, डाउनलोड कर रहे हैं, आपको पैसे आ रहे हैं।
आप कई लोग फोटोग्राफी का काम करते हैं तो आप अपनी नेचर की फोटोग्राफ्स खींच के जो ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जहां पे आप फोटोग्राफ्स डाल सकते हैं, तो लोग जैसे जैसे आपकी फोटोग्राफ्स लेंगे, फ्री इमेजेस एंड इमेजेस के लिए आपको पेमेंट मिलेगी। तो बहुत सारे ऐसे तरीके हैं जो आप अपने पैशन और अपने इंटरेस्ट के साथ उनको कर सकते हैं। क्योंकि आपको एक चीज पे फोकस करना पड़ेगा कि आप जॉब करें, लेकिन जॉब उस फोकस से करें कि आप उस जॉब से क्या सीख रहे हैं और आप उस जॉब के बाद अपना साइड हसल या passive income क्या शुरू कर सकते हैं। ये बहुत जरूरी है आप सब समझे कि सिर्फ जॉब पे, सिर्फ एक सोर्स ऑफ इनकम पे कभी भी रिलाई मत करें, क्योंकि वही चीजें आपको स्ट्रेस देती है। जब आपके इनकम तीन चार सोर्सेज से आ रही होती है तब आपको स्ट्रेस नहीं होता कि एक सोर्स अगर कम भी है दूसरे सोर्स से आ रहा है। इसके अलावा बहुत इंपॉर्टेंट है ये समझना कि जब आपकी इनकम आ रही है उसको आप इन्वेस्ट कैसे कर रहे हैं। आप अपनी इनकम जो मंथली आ रही है, चाहे उसमें से सौ रुपए, चाहे उसमें से पांच सौ रुपए हर मंथ निकाल के कहीं ना कहीं इन्वेस्ट करें, और वो इन्वेस्टमेंट आप देखेंगे कि पांच साल बाद, दस साल बाद एक बहुत बड़ी अमाउंट बन चुकी होती है। तो ये अपने माइंड में फोकस रखें। जैसे मैंने अपनी पिछली वीडियोस में भी एक्सप्लेन किया है फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी का रूल, ये आप अपना बेसिक प्रिंसिपल बना लें कि हमने बीस परसेंट सेव करना ही करना है और उसको कहीं ना कहीं इन्वेस्ट करना है। तो आज की वीडियो में इतना ही। आपके अगर कोई क्वेश्चंस हो तो प्लीज मुझे नीचे कमेंट करें और मैं आपको रिप्लाई करूंगी। Thank you so much.